पहली बॉल छह, दूसरी बॉल छह, तीसरी बॉल छह, चौथी पे नो बॉल, फिर उसके बाद छह, फिर चौका, फिर आखिरी बॉल पे एक रन। ये थी हार्दिक पंड्या की तूफानी पारी, जिसके चलते बड़ौदा की टीम तमिलनाडु के खिलाफ Syed Mushtaq Ali Trophy में ऐतिहासिक और रोमांचक जीत दर्ज करने में कामयाब रही। अब मैं आपको शुरू से बताता हूं कि मैच कैसा रहा और आखिर तक हार्दिक पंड्या ने किस तरीके से Syed Mushtaq Ali में गेंदबाजों के परखच्चे उड़ा दिए। तो मैं बात कर रहा हूं बड़ौदा और तमिलनाडु के बीच हुए ग्रुप बी के मुकाबले की, जो Syed Mushtaq Ali Trophy 2024 में आज खेला गया, जिसके मैच की शुरुआत हुई शाम को साढ़े चार बजे, जहां पर इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम में बड़ौदा की टीम यानी कि कृणाल पांड्या की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी की फैसला किया। ठीक है, अब गेंदबाजी का फैसला किया तो यानी कि पहले बल्लेबाजी की तमिलनाडु ने, और तमिलनाडु ने 20 ओवर में जड़ दिए 221 रन 6 विकेट के नुकसान पे, जहां पे जगदीशन का 50 आया। उसके बाद विजय शंकर की तूफानी पारी आई 22 गेंदों में 42, 4 छक्के की मदद से, जहां पे बड़ौदा की टीम को 222 का टारगेट चेस करना था। तमिलनाडु की तरफ से कृणाल पांड्या ने गेंदबाजी अच्छी की, बट हार्दिक पंड्या को गेंदबाजी में बहुत मार पड़ी। 3 ओवर में 44 हार्दिक पंड्या के खिलाफ ठोक दिए गए। बट जब बड़ौदा की बल्लेबाजी आई ना, कुछ इसी तरह की बल्लेबाजी बड़ौदा ने भी की, और वहां पे एक बार फिर से कह सकते हैं कि यार जो टॉप ऑर्डर था शुरू के 3 वो जल्दी आउट हो गए थे, बट उसके बाद हार्दिक पंड्या का भाई साहब तूफान आ गया। पहले मैच में आपको याद होगा गुजरात के खिलाफ 35 बॉल में 74 नाबाद मार के मैच जिताया था। उत्तराखंड के खिलाफ 21 बॉल में 41 नाबाद मार के मैच जिताया था। इस बार तमिलनाडु के खिलाफ हार्दिक कुंगफू पांड्या ने उनहत्तर रन मारे हैं, यानी कि 70 में एक कम, वो भी 30 गेंदों में। हालांकि लास्ट में वो रन आउट हो गए, विजय शंकर का वो डायरेक्ट थ्रो जिसके चलते हार्दिक पंड्या रन आउट हो गए, बट उसके बाद भी बड़ौदा की जो टीम है ना वो मैच जीत गई। 222 रन आखिरी बॉल पे चेज कर लिया बड़ौदा की टीम ने। और हार्दिक पंड्या की क्या बात करूं यार, हार्दिक पंड्या ने तमिलनाडु के गेंदबाज गुरजापनीत को एक ओवर में 29 ठोक दिए, 4 छक्के मारे भाई ने ओवर में। उस ओवर में एक नो बॉल भी थी, एक चौका मारा और एक सिंगल लिया, और इसके चलते उस ओवर से निकले 29 रन, जिसमें 20 गेंदों में तो हार्दिक पंड्या ने अपनी 50 पूरी कर ली थी। और इस तरह से तूफानी बल्लेबाजी वो कर रहा है ना भाई, इंदौर के स्टेडियम में तो धूम मचा दे रहा है। और Syed Mushtaq Ali Trophy में बिल्कुल एकदम कह सकते हैं बीस्ट मोड में हार्दिक पंड्या ने अपने आप का जो रूप है वो धारण कर लिया है, और ये भारत के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आगे जाकर अभी विजय हजारे ट्रॉफी है जहां पर हार्दिक पंड्या का जलवा फिर से देखने को मिलेगा। प्लस उसके बाद भारत को इंग्लैंड के खिलाफ 5 टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज खेलनी है, तो वहां पे हार्दिक पंड्या का इस तरह का फॉर्म अगर रहेगा तो भैया इंग्लैंड के तो धज्जियां उड़ जाएंगी। उसके बाद फिर चैंपियंस ट्रॉफी से पहले भारत को वनडे सीरीज है खेलनी है, इंग्लैंड से 3 वनडे मैच, वहां पे हार्दिक पंड्या की वापसी होगी। और चैंपियंस ट्रॉफी में भी अगर हार्दिक पंड्या का ऐसा फॉर्म रहा तो मुझे नहीं लगता कि फिर भारत को कोई भी चैंपियंस ट्रॉफी हरा पाएगा।